बोलता है कि मैंने सारे सेलिब्रिटी देखे लेकिन ये पता नहीं कर पाया कि लिंगवाई का कजिन एंड बेस्ट फ्रेंड कौन है। यही बोलता है कोई भी हो तुम क्यों बोध हो रहे हो, क्या ऐसा ठीक लगता है क्या? यही बोलता है यदि लिंगवाई को बताना होता तो वो बता देती, शायद उसे नहीं बताना था इसलिए उसने तुमको ठीक से नहीं बताया। लिंगवेई ने तुम्हें नहीं बताया, इसका मतलब यह है कि वह नहीं चाहती कि किसी को पता चले। मुझे नहीं लगता कि तुमको उसकी प्राइवेसी को खोदना चाहिए। इसके अलावा तुमने मुझे ऐसी ही सारी बातें बताईं, क्या वह तुमसे नाराज़ नहीं होगी? तभी रेन रेन कहता है, लेकिन मैं खुद पर नियंत्रण नहीं रख सकता। भगवान ने मुझे एक नाजुक दिमाग दिया है जो गपशप के प्रति संवेदनशील है। अगर मैं ये पता नहीं लगा पाया कि वह वास्तव में कौन था तो मैं सो नहीं पाऊंगा। अगर मैं पर्याप्त नींद नहीं ले पाऊंगा तो मैं गंजा हो जाऊंगा और मेरी त्वचा पीली पड़ जाएगी। अगर मैं गंजा हो जाऊं और मेरी चिकनी त्वचा चली जाए तो मेरी सुंदरता फीकी पड़ जाएगी। अगर मेरी सुंदरता खत्म हो गई तो मैं अपने प्रशंसकों को खो दूंगा। अगर मैं अपने प्यारे प्रशंसकों का समर्थन खो दूंगा तो मेरा पूरा करियर बर्बाद हो जाएगा। अगर मेरा करियर खत्म हो गया तभी ये सब सुनकर यही बोलता है, बस यहीं रुक जाओ, और बोलता है यदि आप इतनी उत्सुकता से यह जानना चाहते हैं तो आप उससे क्यों नहीं पूछते? अगर वह चाहेगी तो वह आपको बता देगी, यदि नहीं तो मेरा सुझाव है कि आप इसे छोड़ दें और इसके बारे में सोचना बंद करो। तभी रेन बोलता है, तो फिर क्या तुम उससे मेरे लिए पूछोगे? आप लोग एक दूसरे के काफ़ी करीब हैं, है ना? यही बोलता है, अगर मैं ही पूछूं तो वह एक भी शब्द नहीं बोलेगी। रेन बोलता है, और मैं आज रात निश्चित रूप से सो नहीं पाऊंगा बिना जाने कि वो लोग कौन है। जब आप बातचीत शुरू करें तो बस बेतरतीब और सहजता से व्यवहार करें। उदाहरण के लिए सुपरस्टार रेन का लाइव एक्शन। अफसोस लिंगवेई, मुझे कुछ ऐसा मिला है जो मुझे परेशान कर रहा है। मुझे लगता है कि मेरे प्रेमी ने किसी और से सगाई कर ली है। मुझे क्या करना चाहिए? आपके ऐसा कहने पर वह बहुत सहानुभूतिपूर्ण हो जाएगी और संभवतः वह सारी बात उगल देगी। मुझे पता है कि कैसा लगता है, हमारा भी यही अनुभव है। मुझे बहुत खेद है, ये बहुत दुखद है, हमारे पास बात करने के लिए बहुत कुछ है। फिर आपको बस इस मुद्दे पर अड़े रहना है और धीरे धीरे उसके बचाव को खत्म करना है, जब तक आप सब कुछ खोद नहीं लेते। क्या ये सचमुच ठीक है? यही पूछता है। फिर रेन बोलता है, बातचीत के बाद आपको मुझे केवल उसकी सबसे अच्छी दोस्त, उसकी मंगेतर और उसके चचेरे भाई की पहचान बतानी है, और मैं गपशप करना बंद कर दूंगा। मैं इस मुद्दे के बारे में नहीं सोचूंगा अब, और मैं वादा करता हूँ। लिंगवेई की दोस्त, उसकी दोस्त का मंगेतर और लिंगवेई का चचेरा भाई, यही मन में सोचता है। क्या लिंगवेई का कोई चचेरा भाई भी है? अगर मुझे सही याद है, फैंग जिन्याओ ने एक बार उल्लेख किया था कि हे लिंगवेई एकमात्र पोती है। दूसरी तरफ CEO का ऑफिस दिखाते हैं जहां मैनेजर बोलता है, CEO से हमें उस इंक्यूबेशन पार्क परियोजना के दस्तावेज प्राप्त हुए हैं, मैंने उन्हें वर्गीकृत कर दिया है, कृपया इन शर्तों पर एक नज़र डालें। CEO बोलता है, ठीक है। तभी CEO की नज़र Rourou पर जाती है जो गिनती गिन रहा है, वे पर्याप्त नहीं हैं।
वे पर्याप्त नहीं हैं, मेरी उंगलियां पर्याप्त नहीं हैं। तभी मैनेजर बताता है छोटे मास्टर अभी अपने गणित के होमवर्क पर ध्यान केंद्रित कर रहे हैं। Rourou को हाथों की उंगलियां काफ़ी नहीं लगती तो वो पैरों की उंगलियां भी गिनने लगता है। दूसरी तरफ हॉस्पिटल दिखाते हैं, CEO के uncle डॉक्टर से पूछते हैं क्या कैंसर बदतर हो रहा है? मुझे पता था कि वह। बीच में डॉक्टर बोलता है नहीं, दरअसल उनके पिता की हालत ज़्यादा खराब नहीं हो रही है, इसके विपरीत वह बेहतर हो रहे हैं। हो, डॉक्टर बताता है कि grandfather ने कहा, उन्होंने कहा कि कल उन्हें बेहतर महसूस हुआ। डॉक्टर बोलता है हमने कल उनका चेकअप किया है, रिपोर्ट अच्छी आई है। तभी CEO के uncle बोलते हैं यानी आप कहना चाहते हो डैड ठीक हो जाएंगे? डॉक्टर बोलता है हाँ, पर पूरी तरह से कह नहीं सकते। डॉक्टर ये भी बताता है कोई भी जो उस स्थिति से उबर सके जिसमें आपके पिता पहले थे। मुझे अभी भी कुछ शोध करने की आवश्यकता है और यह पता लगाने का प्रयास करें कि क्या अन्य देशों में भी ऐसे मामले हैं। यदि यह स्थिति जारी रहती है और कैंसर का प्रसार नियंत्रण में रहता है, आपके पिता के ठीक होने की पूरी संभावना है। ये सुनकर CEO के uncle बोलते हैं डॉक्टर मुझे याद है कि आपने बताया था कि आपका बच्चा विदेश में पढ़ाई करने की तैयारी कर रहा था, है ना? कितना अच्छा बच्चा है, मैं उसे एक अच्छा सिफारिश पत्र दिलवा सकता हूँ और मैं उसके लिए सब कुछ कर दूंगा। उसे वह प्रस्ताव मिलेगा जो वह चाहता है, मैं वादा करता हूँ। लेकिन डैड को तुम हॉस्पिटल से जाने नहीं दे सकते, तुम्हें डैड को यही रखना होगा जब तक वो मर ना जाए। लिंगवाई शॉक में होती है, यही बात कर रहा होता है। यही पूछता है तुम कुछ सुन भी रही हो कि नहीं? यही सोचता है कि रेन का आइडिया बेकार था। लिंगवाई शॉक में चली गई है। लिंगवाई पूछती है तुम जानते थे पहले से? यही पूछता है क्या जानते थे? तभी लिंगवाई पूछती है अब क्या करना चाहते हो तुम? यही तुरंत बोलता है अरे तुम गलत समझ रही हो, मैं तो बस ऐसे है रैंडम बातें कर रहा था। लिंगवाई बोलती है रेन को लगता है वो लड़का ठीक नहीं है तो तुम अपने आप दे झूठ मत बोलो। यही कंफ्यूज होता है, सोचता है लिंगवाई क्या बात कर रही है। दूसरी तरफ दिखाते हैं यही के पेरेंट्स ट्रिप से आ गए हैं। यही की माँ खुश होती है। यही के डैड बोलता है क्या ये ठीक है, यही को ना इन्फॉर्म करना। तभी यही की माँ बोलती है श्रीमान जी आप अभी भी समझ नहीं पाए है ना, मैं उसे सरप्राइज देने की कोशिश कर रही हूँ। टिल्डा मैं उसका चेहरा देखने के लिए इंतजार नहीं कर सकती। यही की माँ बोलती है Rourou ने मुझे मिस किया होगा। तभी यही के फादर बोलते हैं कि ये सरप्राइज नहीं शॉक जैसा है। यही की माँ बोलती है मिस्टर जल्दी करो, हम अपना सामान घर वापस रखने के तुरंत बाद Rourou को लेने किंडरगार्टन जाएंगे। दूसरी तरफ लिंगवाई अभी भी यही से बात कर रही होती है और लिंगवाई बोलती है क्या तुम्हें उस पर कभी शक नहीं हुआ? मेरा मतलब है कि अगर उसने वाकई तुम्हें धोखा दिया है। तभी यही बोलता है रेन रेन वह वही है जो तुम्हारे सबसे अच्छे दोस्त और तुम्हारे सबसे अच्छे दोस्त के मंगेतर और तुम्हारे चचेरे भाई की असली पहचान के बारे में उत्सुक है। उसने मुझे तुमसे पूछने के लिए यहाँ भेजा है। यही बोलता है कि रेन बहुत ही क्यूरियस ही पर इट्स ओके तुम ना बताना चाहो तो। तभी यही पूछता है क्या तुम्हारा सच में कोई कजिन है? तभी लिंगवाई कहती है हाँ मेरा एक कजिन है, वो मेरे आंटी का बेटा है। यही बोलता ही लेकिन हर कोई कह रहा है कि आप अपनी पीढ़ी में एकमात्र बच्चे हैं, कोई नहीं जानता कि आपका कोई चचेरा भाई है। लिंगवाई बोलती है तुम ट्रुथ जानना चाहते हो। दूसरी तरफ यही के माता पिता घर आ गए होते ही यही की माँ फोटो देख रही होती है। तभी मिस्टर ई बोलते हैं क्या तुम रेडी हो, क्या तुम अपने घर वालों से सच में मिलाना चाहती हो? यही की माँ बोलती ही मैं उनसे वर्षों से छुप रही हूँ, अब समय आ गया है कि मैं अपने परिवार का सामना करूँ।
श्रीमान यी, मैंने अपना मन बना लिया है। ये सिर्फ मिस्टर यी बोलते हैं, मैं तुम्हारे साथ हूँ, आइए मिलकर उनका सामना करें। चिंता मत करो, वे तुम्हें दोष नहीं देंगे। फिर दोनों एक दूसरे से कहते हैं, श्रीमान यी, आप सबसे अच्छे पति हैं। नहीं, आप सबसे अच्छी पत्नी हैं। तभी ये की माँ बोलती ही चलो Rourou को स्कूल से पिक करते हैं। तभी ये के पिता बोलते हैं मैं ये को इन्फॉर्म कर देता हूँ, उसने कहा था कोई दोस्त Rourou की देख रेख कर रहा है। अभी लिंगवाई पूछ ही रही होती है कि तुम्हें ट्रुथ जानना है क्या। उतने में यही का फ़ोन रिंग होता है और यही कहता है मेरे घर से कॉल है, मुझे उठाना पड़ेगा। फ़ोन पर यही के माँ डैड का पिक दिखता है। लिंगवाई कहती है क्या मैं पिक देख सकती हूँ? यही बोलता है हाँ ज़रूर। वे एक साथ रहना पसंद करते हैं, ऐसे ओल्ड कपल रेयर होते हैं। लिंगवाई बोलती है इन्हें देख के लगता है ये एक दूसरे से बहुत प्यार करते हैं। कॉल पिक करते ही यही के डैड का मैसेज दिखता है, अब हम घर आ गए हैं, हैरान हैं, खुश हैं, तुम्हारी माँ और मैं बाद में Rourou को किंडरगार्टन से लेने जा रहे हैं। टिल्ड आप अपने दोस्त को बता सकते हैं कि उसे जाने की ज़रूरत नहीं है। यही के फेस से स्माइल गायब हो जाती है ये देख के। मीटिंग रूम में CEO का फ़ोन रिंग करता है। एक आदमी बोलता ही क्या मीटिंग के दौरान अपना फ़ोन बंद रखना सामान्य तरीका नहीं है? एक और आदमी बोलता है CEO, क्या ऐसी सामान्य बातों के लिए भी आपको याद दिलाना आवश्यक है? CEO अपना फ़ोन साइलेंट करता है, पर जब वो देखता है तो ये कॉल यही का होता ही। मोटा आदमी बोलता है प्रेसिडेंट तुम बिजी आदमी हो, उठा लो फ़ोन। CEO मन में सोचता है कि क्या ये अर्जेंट कॉल है। CEO बोलता ही दस मिनट का ब्रेक लेते हैं और कॉल उठता ही यही बोलता है I am done फेंगजियो। CEO बोलता ही गहरी सांस लो, आराम से बोलो क्या हुआ। यही बोलता है मैं कैसे शांत रहूँ, मेरे माता पिता अब अपना अपार्टमेंट छोड़ चुके होंगे, वे तीस मिनट में वहाँ पहुँच जाएंगे। CEO बोलता है आपके माता पिता, मैंने सोचा कि वे अभी भी विदेश में होंगे, वे अचानक वापस आ गए। यही कहता है उन्होंने मुझे पहले कुछ भी नहीं बताया, उन्होंने मुझे केवल एक सेल्फी भेजी और कहा कि वे घर पर हैं और पूछा कि मुझे सरप्राइज हुआ कि नहीं, पर मैं शौक में हूँ। फैंग जिन्याओ, मुझे क्या करना चाहिए? CEO बोलता है बस शांत हो जाओ, तुमने कहा था कि वे तीस मिनट में वहाँ पहुँच जाएंगे, है न? वहाँ कहाँ? यही बताता है वो Rourou को पिक करने जा रहे हैं, मेरे डैड ने मुझे अभी ये बताया, अब सिर्फ छब्बीस मिनट बाकी है। यही Rourou के बारे में पूछता है कहाँ है वह? CEO बोलता है वह अब मेरे दादाजी के साथ हैं, मेरे दादाजी को Rourou बहुत पसंद है, Rourou को भी उनके साथ समय बिताना अच्छा लगता है, मैंने उसे दोपहर के भोजन के बाद वहां भेजा। सी वेन भी उनके साथ है। CEO कहता है मैं मीटिंग के बाद Rourou को हॉस्पिटल से पिक करने ही वाला था। यही बोलता है यदि माँ डैड को Rourou नहीं मिला तो क्या होगा? CEO बोलता है मैं अभी Rourou को लेने जा रहा हूँ, अस्पताल उसके किंडरगार्टन से ज़्यादा दूर नहीं है, बस अपने माता पिता को रोकने और मुझे कुछ समय देने का कोई तरीका ढूंढने की कोशिश करो। दूसरी तरफ Rourou एंड grandfather खेल रहे होते ही तभी डॉक्टर आके पूछता है क्या आज भी आपको अच्छा लग रहा ही? grandfather कहता है हाँ। डॉक्टर हंसता है और बोलता ही ओके रेस्ट लीजिए, मैं बाद में आता हूँ। तभी grandfather पूछते ही Rourou से तुमने पता किया ये कैसे सॉल्व करना है? Rourou बोलता है रुको मैं अभी करता हूँ। दूसरी तरफ डॉक्टर सोचता है मैंने तो grandfather का ट्रीटमेंट बंद कर दिया है, फिर कैसे वो ठीक हो रहे हैं? स्व उपचार से कोई व्यक्ति इस हद तक ठीक नहीं हो सकता, यह असंभव है। क्यों? CEO के uncle एंड सिस्टर बात कर रहे होते हैं। सिस्टर बोलती है क्या क्या हमें सचमुच ऐसा करना होगा? हाँ, लेकिन अगर आप पिताजी के कैंसर के बारे में संदेश जारी करते हैं तो कंपनी के स्टॉक प्राइस ड्रॉप हो जाएगी। ये हमारी कंपनी के लिए अच्छा नहीं है, uncle बोलते हैं। पिताजी ठीक से नहीं सोच पा रहे हैं। उनके पास हमारे लिए कुछ भी छोड़ने की कोई योजना नहीं है। इसके अलावा उसके पास ज़्यादा समय नहीं बचा है। मैं चुपचाप खड़ा होकर उस फैंग जिन्याओ लड़के को हमसे सब कुछ छीनने नहीं दूंगा। ये कितना भी नुकसानदायक क्यों न हो, हमारे पास यही एक रास्ता बचा है। हम शेयरों में गिरावट आने के बाद भी जितना संभव हो सके निजी तौर पर खरीद सकते हैं। बड़ी सिस्टर बोलती है, ठीक है, तो आप इसे मुझ पर छोड़ सकते हैं। मैं प्रेस का ध्यान रखूंगी, आप अच्छा प्रयास करो भाई। बिल्कुल। हॉस्पिटल में अभी भी Rourou एंड दादाजी खेल रहे होते हैं। Rourou बोलता है ये नहीं, शायद ये वाला हिस्सा सॉल्व करेगा गेम। Rourou को धागे का मुंह मिल जाता है। वो कहता है ये वाला। दादाजी बोलते हैं यस। दादाजी खुश होके बोलते हैं तुम अच्छा कर रहे हो Rourou. Rourou हैप्पी होता है और बोलता है मैंने ये कर लिया। दादाजी बोलते हैं Rourou स्मार्ट है, कितना अच्छा लड़का है। मैनेजर आता है और बोलता है ओल्ड मास्टर मुझे Rourou को ले जाना होगा, CEO की मीटिंग खत्म हो गई होंगी। दादाजी बोलते हैं मुझे पता ही नहीं चला, इतनी जल्दी टाइम कट गया। ठीक है तो उसे नीचे ले जाओ, हम अगली बार साथ में खेलेंगे। Rourou बोलता है एक मिनट रुको टिल्डर। Rourou बोलता है मुझे ये गंदे धागे हटाने हैं। Rourou को कुछ दादाजी पर दिख रहा होता है। वो बोलता है मुझे इन धागों का एंड पॉइंट नहीं मिल रहा है, मुझे किसी तरह एंड पॉइंट देख के इन्हें आज हटा देना चाहिए। Rourou सोचता है यदि इन्हें नहीं हटाया तो ये और बढ़ जाएंगे। चूंकि दादाजी को नहीं पता है कि Rourou स्पेशल चीज़ें देख सकता है तो वो सोचते हैं कि यह बच्चा अभी भी मेरे साथ खेलना चाहता है, मैं थोड़ी देर उसके साथ खेलूंगा, ज़्यादा समय नहीं लगेगा, बस जिन्याओ को फ़ोन कर दो, उससे कहो कि वह अपना समय ले। दूसरी तरफ यही सोच रहा होता है मुझे क्या करना चाहिए, मुझे क्या करना चाहिए, मुझे क्या करना चाहिए, मुझे क्या करना चाहिए। लिंगवाई पूछती है लिम, क्या तुमने अभी कहा तुम्हारे माता पिता वापस आ गए हैं? मेरे पास एक आइडिया है। दूसरी तरफ CEO जल्दी में हॉस्पिटल आता है और सोचता है Yi Yun को अपने माता पिता को 10 मिनट तक रोकने में सक्षम होना चाहिए, ये पर्याप्त होना चाहिए। तभी वो देखता है क्या ये दादाजी के चिकित्सक डॉक्टर टैंग नहीं हैं, जो बहुत उदास और खोया खोया सा होता है। CEO मन में सोचता है शायद ये दादाजी का चेकअप करके आया होगा, पर ये इतना उदास क्यों लग रहा है, क्या दादा की तबीयत और बिगड़ गई होंगी। CEO डॉक्टर को आवाज़ लगता है पर डॉक्टर नहीं सुनता। CEO कंफ्यूज हो जाता है। तभी अपने फ़ोन में देखता है कि मैनेजर का मैसेज आया है कि ओल्ड मास्टर Rourou के साथ गेम्स खेल रहे हैं, तो आप अपना वक्त आराम से लेके आओ। इसी बीच यही का भी मैसेज आता है। मैं एक ऐसे विचार के बारे में सोच रहा हूँ जो निश्चित रूप से मेरे माता पिता को कुछ समय के लिए रोक सकता है। आपको जल्दी करने की ज़रूरत नहीं है, सुरक्षित ड्राइव करें। CEO राहत की सांस लेता है। जब पीछे मुड़ के देखता है डॉक्टर जा चुका होता है। CEO आगे जाता है और देखता है कि डॉक्टर किसी से बात कर रहा है। ये कोई और नहीं CEO के uncle होते है जो डॉक्टर से पूछते हैं कि मेरे डैड कैसे है। CEO मन में सोचता है मैं जानता था कि यह मेरे uncle थे, लेकिन क्या वह इस समय किसी बिजनेस ट्रिप पर नहीं गए हैं? वह अस्पताल में क्यों है? डॉक्टर कहता है हमें वहाँ बात करनी चाहिए, यहाँ सुरक्षित नहीं है। ठीक है। CEO आगे जाता है और दादा के रूम में घुसता है। दादा बोलते हैं तुम आ गए। Rourou भी बोलता है फैंग फैंग तुम आ गए। Rourou फट से CEO को बोलता है कि मुझे उन धागों का एंड पॉइंट मिल गया। Rourou is amazing. CEO कहता है यस Rourou is amazing. CEO दादा से पूछता है दादाजी, क्या चाचा जी आज आपसे मिलने आए थे? आपके uncle? नहीं, क्या वह व्यापारिक यात्रा पर नहीं है? वह क्यों होगा यहाँ? दादा बोलते हैं यहाँ। क्या तुमने उसे देखा? शायद तुम गलतफहमी में हो। CEO रिप्लाई देता है, हाँ शायद, वह भी अपने व्यापारिक दौरे पर हैं। डॉक्टर तांग और uncle, CEO मन ही मन सोचता है, फिर बोलता है मैं अब Rourou को वापस ले जा रहा हूँ, अच्छे से आराम करो दादाजी। Rourou भी बोलता है अच्छे से आराम करें दादाजी, Rourou अगली बार आपसे वे गंदे धागे उतार देगा। मैं वादा करता हूं कि मैं और अधिक धागों के एंड पॉइंट ढूंढूंगा। दादाजी हंसते हैं और बोलते हैं ओके। दूसरी तरफ यही लिंगवाई को पूछता है क्या तुम रेडी हो? वो बोलती है हाँ। यही बोलता है तुम मेरे घर वालों से बात करने का तय करो। यही की माँ का कॉल बजता है, वो कहती है यही का कॉल है और फोन उठती है। यही बोलता है मुझे देखकर खुश हो? मैं बिल्कुल मेरे प्यारे लड़के टिल्डा, हम Rourou को लेने के लिए जा रहे हैं। यही अपना फ़ोन लिंगवाई के तरफ करता है और बोलता है ये सरप्राइज है, देखो कौन है फ़ोन पर। लिंगवाई हेलो कहती है।